प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
आठ अगस्त, पहला पाठ, गणना ग्रंथ, अध्याय बारह, पद संख्याएँ एक से तेरह तक। मूसा ने एक एथोपियाई स्त्री से विवाह किया था। इस एथोपियाई पत्नी के कारण मरियम और हारून मूसा की निंदा करने लगे। उन्होंने कहा, क्या प्रभु केवल मूसा के द्वारा बोला है? क्या वह हमारे द्वारा भी नहीं बोला है? प्रभु ने यह सुना। मूसा अत्यंत नम्र था। वह पृथ्वी के सब मनुष्यों में सबसे अधिक नम्र था। प्रभु ने तुरंत मूसा, हारून और मरियम से कहा, तुम तीनों दर्शन कक्ष जाओ। तीनों वहाँ गए। तब प्रभु बादल के खंभे के रूप में उतरकर तंबू के पास खड़ा हो गया। उसने हारून और मरियम को बुलाया। दोनों आगे बढ़े और प्रभु ने उनसे कहा, मेरी बात ध्यान से सुनो। मैं तुम्हारे नबियों को दिव्य दर्शनों में दिखाई देता हूँ और स्वप्न में उनसे बातें करता हूँ। मैं अपने सेवक मूसा के साथ ऐसा नहीं करता। मेरी सारी प्रजा में वही विश्वसनीय है। मैं उनसे पहेली नहीं बुझाता, बल्कि आमने सामने स्पष्ट रूप से बातें करता हूँ। वह प्रभु का स्वरूप दिखता है। मेरे सेवक मूसा की निंदा करने में तुम्हें डर क्यों नहीं लगा?
प्रभु का क्रोध उन पर भड़क उठा और वह उन्हें छोड़कर चला गया। तब बादल तंबू पर से हट गया और मरियम का शरीर कोढ़ से बर्फ की तरह सफेद हो गया। हारून ने मरियम की ओर मुड़कर देखा कि वह कोढ़िन हो गई है। हारून ने मूसा से कहा, महोदय, हमने मूर्खतावश पाप किया, कृपया हमें उसका दंड ना दिलाएं। मरियम को उस मृत जात शिशु के सदृश न रहने दे जिसका शरीर जन्म के समय आधा गला हुआ है। मूसा ने यह कहते हुए प्रभु से प्रार्थना की, हे ईश्वर, इसका रोग दूर करने की कृपा कर। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय 14 वाक्य संख्या 22 से लेकर 36 तक। इसके तुरंत बाद ईसा ने अपने शिष्यों को इसके लिए बाध्य किया कि वे नाव पर चढ़कर उनसे पहले उस पार चले जाएं। इतने में वे स्वयं लोगों को विदा कर देंगे। ईसा लोगों को विदा कर एकांत में प्रार्थना करने पहाड़ी पर चढ़े। संध्या होने पर वे वहां अकेले थे। नाव उस समय तट से दूर जा चुकी थी। वह लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि वायु प्रतिकूल थी। रात के चौथे पहर ईसा समुद्र पर चलते हुए शिष्यों की ओर आए। जब उन्होंने ईसा को समुद्र पर चलते हुए देखा तो वे बहुत घबरा गए और यह कहते हुए, यह कोई प्रेत है, डर के मारे चिल्ला उठे। ईसा ने तुरंत उनसे कहा, ढाढ़स रखो, मैं ही हूं, डरो मत। पेत्रुस ने उत्तर दिया, प्रभु, यदि आप ही हैं तो मुझे पानी पर अपने पास आने की आज्ञा दीजिए। ईसा ने कहा, आ जाओ। पेत्रुस नाव से उतरा और पानी पर चलते हुए ईसा की ओर बढ़ा। किंतु वह प्रचंड वायु देखकर डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्ला उठा, प्रभु, मुझे बचाइए। ईसा ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया और कहा, अल्पविश्वासी, तुम्हें संदेह क्यों हुआ? वे नाव पर चढ़े और वायु थम गई। जो नाव पर थे उन्होंने यह कहते हुए ईसा को दंडवत किया, आप सचमुच ईश्वर के पुत्र हैं।
वे पार उतरकर गेनेसरेत पहुँचे। वहाँ के लोगों ने ईसा को पहचान लिया और आसपास के सब गांवों में इसकी खबर फैला दी। वे सब रोगियों को ईसा के पास ले आकर उनसे अनुनय विनय करते थे कि वे उन्हें अपने कपड़े का पल्ला भर छूने दें। जितनों ने उनका स्पर्श किया वे सब के सब अच्छे हो गए। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ गणना ग्रंथ से लिया गया है। आज के पहले पाठ में हम लोग ईर्ष्या और उसके प्रतिफल के विषय में सुनते हैं। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि ईर्ष्या क्या है। हम गलातियों के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय 5 वाक्य संख्या 21 में पढ़ते हैं, जहां पर संत पौलुस शरीर के कुकर्मों के विषय में व्याख्या करते हुए कहते हैं कि ईर्ष्या शरीर से उत्पन्न फल है। हम देखते हैं कि पूरे अध्याय में संत पौलुस दो तरह के फलों के विषय में चर्चा करते हैं। पहला, जो शरीर से उत्पन्न होता है, जिसका स्वभाव पापमय होता है। दूसरा, जो आत्मा से उत्पन्न होता है और उसका स्वभाव ईश्वरमय होता है। और अंत में संत पौलुस कहते हैं कि जो इस प्रकार का आचरण करते हैं वे ईश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं होंगे। संत पौलुस साफ-साफ बताते हैं कि ईर्ष्या शरीर से उत्पन्न एक फल है और इसलिए जब इस प्रकार का स्वभाव और मनोभाव हमारे जीवन में आता है तो हमारा स्वभाव स्वतः ही पापमय हो जाता है और पापमय स्वभाव होने के नाते हम ईश्वर के राज्य में प्रवेश करने से वंचित हो जाते हैं। आज के पहले पाठ में हम लोग पढ़ते हैं कि मिरियम और हारून मूसा के प्रति ईर्ष्या करते हैं और ईर्ष्या होने के नाते वे लोग मूसा की निंदा करते हैं। हम वचन में पढ़ते हैं, मूसा ने एक इथियोपियाई स्त्री से विवाह किया था। इस इथियोपियाई पत्नी के कारण मिरियम और हारून मूसा की निंदा करने लगे। उन्होंने कहा, क्या प्रभु केवल मूसा के द्वारा बोला है? क्या वह हमारे द्वारा भी नहीं बोला है? यहाँ पर मूसा का इथियोपियाई स्त्री से विवाह करना उनके ईर्ष्या का कारण नहीं था। उनके ईर्ष्या का कारण था कि ईश्वर उनके द्वारा लगातार लोगों के लिए अपने विधान को प्रकट करता है और वे ईर्ष्या करते हुए मूसा के प्रति भुनभुनाने लगते हैं। हम आगे पढ़ते हैं, मूसा अत्यंत विनम्र था। वह पृथ्वी के सब मनुष्यों में सबसे अधिक विनम्र था। प्रभु ने तुरंत मूसा और हारून और मिरियम से कहा, तुम तीनों दर्शन कक्ष जाओ। जब मिरियम और हारून मूसा के प्रति ईर्ष्या करते हैं, तब ईश्वर उन तीनों को दर्शन कक्ष में बुलाते हैं और दर्शन कक्ष में बुलाने के बाद मिरियम और हारून को उनके स्वभाव के लिए चेतावनी देते हैं और उन्हें दंड भी देते हैं। हम तिमोथी के नाम संत पौलुस के पहले पत्र अध्याय 6 वाक्य संख्या 4 में पढ़ते हैं, जहां पर संत पौलुस तिमोथियों को ईर्ष्या के विषय में बताते हुए कहते हैं कि यह झगड़ा का कारण होता है। ईर्ष्या झगड़ा का कारण होता है और इसलिए वह कहते हैं कि जिनका मन विकृत और सत्य से वंचित हो जाता है वही लोग ईर्ष्या करते हैं। संत पौलुस कहता है कि जिनका मन विकृत हो जाता है और सत्य से वंचित हो जाता है वही लोग ईर्ष्या करते हैं। हमारे सामने एक अच्छा उदाहरण है। हम देखते हैं कि मिरियम और हारून का मन सत्य से वंचित हो जाता है, उनका मन विकृत हो जाता है और इसलिए वे मूसा नबी के प्रति ईर्ष्या करते हैं। हम संत याकूब के पत्र अध्याय 3 वाक्य संख्या 16 में पढ़ते हैं, जहां पर संत याकूब कहते हैं, जहां ईर्ष्या और स्वार्थ है वहां अशांति और हर तरह की बुराई पाई जाती है। यहाँ पर संत याकूब कहते हैं कि जहां पर ईर्ष्या होती है वहां पर अशांति और हर तरह की बुराई पाई जाती है। और संभवतः ईर्ष्या के भागी होने के कारण मिरियम को कोढ़ का दंड मिलता है, उनका शरीर कोढ़ से भर जाता है। हम रोमियो के नाम संत पौलुस के पत्र अध्याय 1 वाक्य संख्या 29 में पढ़ते हैं, जहां पर संत पौलुस ईर्ष्या के विषय में बताते हुए हमसे कहते हैं कि ये अविश्वासियों का सबसे बड़ा पहचान है। जो भी व्यक्ति अविश्वासी होता है वह ईर्ष्यालु होता है, वह ईर्ष्या से पूर्ण होता है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, यदि हम लोग ईर्ष्या को सरल शब्दों में व्याख्या करेंगे तो उसका तात्पर्य यह होगा, ईर्ष्या हमें अपनी इच्छाओं पर दावा करने के लिए प्रेरणा देती है और जैसे ही हम उस प्रेरणा से आवेशित होकर उसे अपने जीवन में लागू करते हैं, हमारे जीवन में ईर्ष्या का प्रतिफल उत्पन्न होना शुरू हो जाता है।
इसे हम अपने पारिवारिक जीवन में देखते हैं। जैसे ही हम अपनी इच्छाओं को दूसरों पर थोपने की कोशिश करते हैं, हमारे जीवन में ईर्ष्या आ जाती है। दूसरों के रहन सहन को अपने जीवन में ढालने की कोशिश करते हैं, हमारे जीवन में ईर्ष्या आ जाती है। दूसरों के बढ़ावे को जब हम स्वीकार नहीं कर पाते हैं, उसे हम अपना बनाना चाहते हैं, तब हमारे जीवन में ईर्ष्या आ जाती है। और ईर्ष्या होने के नाते हमारा स्वभाव पापमय हो जाता है। हमें उसी स्वभाव से बचने की ज़रूरत है, क्योंकि जब हम उस स्वभाव को अपने जीवन में लेकर आते हैं तो उसी की भांति अपने जीवन में प्रतिफल भी पाते हैं। ठीक वैसे ही जैसे हारून और मिरियम के जीवन में हुआ। आज का सुसमाचार संत मत्ती रचित सुसमाचार से लिया गया है, जहां पर हम देखते हैं प्रभु यीशु पेत्रुस के अल्पविश्वासीपन को फटकारते हैं। इसके संदर्भ को समझने के लिए सबसे पहले हमें इसकी पृष्ठभूमि को समझना है। हम देखते हैं कि प्रेरितों के पास प्रभु यीशु दो प्रकार के सवाल रखते हैं। पूरे सुसमाचार को जब हम लोग देखते हैं तो दो महत्वपूर्ण सवाल प्रभु यीशु अपने प्रेरितों के सामने रखते हैं। सबसे पहला सवाल को हम पाते हैं संत मत्ती के सुसमाचार अध्याय 16 वाक्य संख्या 15 में, जहां पर प्रभु सवाल करते हुए पूछते हैं, तुम क्या कहते हो कि मैं कौन हूं? और इसका प्रत्युत्तर संत पेत्रुस देते हैं और कहते हैं, आप मसीह हैं, जीवंत ईश्वर के पुत्र। प्रभु जैसे ही सवाल करते हैं कि तुम मेरे विषय में क्या कहते हो, मेरे विषय में क्या जानते हो, तो यहाँ पर संत पेत्रुस से सबसे पहले उत्तर देते हैं और उत्तर देते हुए कहते हैं, आप मसीह हैं, जीवंत ईश्वर के पुत्र हैं। हम दूसरा सवाल को संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 6 वाक्य संख्या 67 में पाते हैं, जहां पर प्रभु अपने शिष्यों को पूछते हैं, क्या तुम लोग भी चले जाना चाहते हो? यहां भी संत पेत्रुस सबसे आगे आकर प्रभु यीशु के सवाल का जवाब देते हुए कहते हैं, प्रभु हम किसके पास जाएं? आपके ही शब्दों में अनंत जीवन का संदेश है। हम विश्वास करते हैं कि आप ईश्वर के भेजे हुए परम पावन पुरुष हैं। हम प्रभु यीशु के दोनों सवालों में देखते हैं कि वह प्रेरितों के सामने विश्वास के लिए चुनौती देता है।
और प्रेरित लोग भली भांति उन सवालों का ठोस जवाब भी देते हैं। लेकिन अब प्रभु चाहते हैं कि जो जवाब प्रेरितों ने दिया है वे उस पर अटल बने, वे उस पर सुदृढ़ बने। और इसलिए जो आज का जो चमत्कार है, जो आज के सुसमाचार में जो घटना घटती है, वह इस बात को समझने के लिए हमें मदद करती है। सबसे पहले हमें समझने की आवश्यकता है कि विश्वास क्या है। विश्वास न केवल सच्चाई को स्वीकार करना है, बल्कि सच्चाई को स्वीकार करते हुए अपने विश्वास को पूर्णता तक लेकर जाना है और पूर्णता तक जाते हुए अपना सर्वस्व ईश्वर के लिए समर्पित करना है। हम लोग बहुत बार विश्वास को केवल सच्चाई तक ही सीमित रखते हैं। जो भी सच्ची चीज है, जो भी सच्ची बातें हैं, उसको स्वीकार करते हैं तो हम समझते हैं कि हम सभी कोई विश्वासी हैं। इस सच्चाई को स्वीकार करने के बाद ही हमारे सामने सबसे बड़ी चुनौती आती है कि उस सच्चाई को स्वीकार करते हुए हम कितने मजबूत बनते हैं, कितने धैर्यशील होते हैं और धैर्यशील होते हुए किस प्रकार से अपना सर्वस्व ईश्वर के लिए समर्पित करते हैं। और यही बात यहाँ पर प्रभु यीशु अपने शिष्यों को समझाने की कोशिश करता है और उनके अल्पविश्वासीपन को और अधिक मजबूती प्रदान करने की कोशिश करता है। यीशु में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हमें जरूरत है अपने विश्वास को परख कर देखने की। हम लोग बहुत बार संकट में प्रभु के प्रति विश्वास को लेकर आ जाते हैं। हमारे जीवन में जब भी दुख तकलीफ घिर जाती है, हम अपने विश्वास को प्रभु में प्रकट करते हैं। हमारे जीवन में जब भी मुसीबतें आ जाती हैं, हम अपने विश्वास को लेकर प्रभु के सामने आते हैं और प्रभु के वचनों को सुनते हैं, प्रभु के वचनों पर मनन चिंतन करते हुए उसे स्वीकार करते हैं और वहीं तक सीमित रह जाते हैं। लेकिन आज प्रभु हमें चुनौती देते हैं, चुनौती के साथ ही साथ चेतावनी भी देते हैं कि तुम्हें यहीं तक सीमित नहीं रहना है, बल्कि उसका उचित फल उत्पन्न करना है। उससे आगे बढ़ते हुए अपने विश्वास को और अधिक मजबूत और परिपूर्ण बनाना है और अंत में अपने सर्वस्व को, अपने संपूर्ण विश्वास को प्रभु पर आधारित करना है। आज यही चुनौती हम सभी के लिए है। आइए हम प्रभु से प्रार्थना करें कि हम अच्छा जीवन जीते हुए विश्वास का उचित फल उत्पन्न कर सकें।
हे सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए। प्रभु तुझसे मिले हुए हर एक वरदानों के लिए धन्यवाद देते हैं। प्रभु धन्यवाद देते हैं तूने हमें विश्वास का वरदान दिया है। प्रभु जिस प्रकार से तूने प्रेरितों को विश्वास में धीर बने रहने के लिए उन्हें लगातार मजबूती प्रदान किया, ठीक वैसे ही प्रभु जब भी हम अपने जीवन को इस धरा पर जी रहे हैं, हमारे जीवन शैली के द्वारा, हमारे विचारों के द्वारा, हमारे अनुभवों के द्वारा प्रभु हम उस विश्वास को और अधिक मजबूती प्रदान कर सके। सत्य को पहचानते हुए हम अपने विश्वास को और अधिक केंद्रित कर पाएं प्रभु, और इसके साथ ही साथ अपना सर्वस्व तुझे समर्पित कर पाएं। प्रभु आज के वचन को सुनने वाले हर एक को तू स्पर्श कर प्रभु, उनके विश्वास को और अधिक जागृत कर दे, ताकि वे विश्वास से प्रेरणा पाकर जीवन की हर एक चुनौतियों को स्वीकार करते हुए अपना सर्वस्व तुझे समर्पित कर सके। हम यह प्रार्थना करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।